प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झूठ बोल रहे हैं। bihar के दरभंगा में एम्स उन्होंने खुलवाया नहीं, बल्कि उसके कार्य को रोका है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. ये कहना है bihar के डिप्टी सीएम tejashwi yadav का। bihar के दरभंगा एम्स को लेकर bihar की सियासत तेज हो गई है। शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहा गया कि bihar के दरभंगा में उन्होंने एम्स खुलवाया है, जिसको लेकर bihar के डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने कहा है कि bihar के दरभंगा में एम्स खुला नहीं है, यहां तक कि उसके कार्य को भी केंद्र सरकार की तरफ से रोका गया है। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि tejashwi yadav के साथ Lalan Singh भी इस बात को लेकर कहा है कि बीजेपी की तरफ से, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने शनिवार को अपने भाषण में कहा कि केंद्र सरकार ने दरभंगा में एम्स खुलवाया है। पीएम मोदी के इस बयान पर डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं। वो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने ट्वीट कर तेजस्वी के बयान पर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार विकास में राजनीति नहीं करती, लेकिन विकास करती है। तेजस्वी ने कहा, PM Modi से मैं अपील करता हूं कि पहले इसके बारे में जानकारी ले ले, फिर बोले। अमित शाह ने भी झूठ बोला था कि पूर्णिया में एयरपोर्ट चालू करवा दिया है, दूसरा झूठ पीएम बोल रहे हैं। इधर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh ने भी ट्वीट कर केंद्र सरकार को जुमलेबाज बताया है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार एम्स के निर्माण को लटकाने का काम कर रही है और प्रधानमंत्री कहते हैं दरभंगा में एम्स का निर्माण हो गया। tejashwi yadav ने कहा है कि नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं और आपको झूठ बोलना शोभा नहीं देता। दरभंगा में कोई एम्स नहीं खोला गया है। सीएम नीतीश कुमार ने दरभंगा में एम्स को लेकर एक सौ इक्यानवे एकड़ की भूमि निःशुल्क दी है, लेकिन भाजपा के राजनीतिक दबाव से ये स्वीकृति नहीं हुई है। उन्होंने खुलवाने का नहीं बल्कि रुकवाने का काम किया है। मिट्टी भराई का काम शुरू कर दिया गया था, लेकिन इसे रद्द करवा दिया गया। तेजस्वी ने पत्र दिखाते हुए कहा कि बाईस जून दो हज़ार तेईस को भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर mansukh mandaviya को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी थी। ये पत्र हम सार्वजनिक भी करेंगे। इतना बड़ा झूठ पीएम बोलते हैं तो साफ है कि उन्हें सच्चाई से वास्ता नहीं है। स्वास्थ्य मंत्री से पीएम को सही जानकारी लेनी चाहिए। लोगों को भ्रमित करने का काम किया जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से यह भी पूछना चाहिए कि bihar सरकार ने जमीन दी या नहीं। हम पीएम का भाषण सुनकर आश्चर्यचकित हैं। बीजेपी झूठी पार्टी है, नफरत की राजनीति करती है। दरभंगा मेडिकल कॉलेज को राज्य सरकार अपने खर्च से फिर से बनवा रही है। मणिपुर के मसले पर भी tejashwi yadav ने कहा कि पीएम आज तक मणिपुर क्यों नहीं गए। राहुल गांधी वहां गए, विपक्षी की टीम वहां गई, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां नहीं जाते हैं। तो जहां एक तरफ शनिवार को नरेंद्र मोदी की तरफ से bihar के दरभंगा एम्स को लेकर भाषण में कहा गया कि उन्होंने bihar के दरभंगा में एम्स बनवाया है, इसको लेकर bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कह दिया है कि वहां एम्स बनवाया नहीं गया, बल्कि केंद्र सरकार की तरफ से उसके कार्य को रोका गया है। वहीं Lalan Singh ने बीजेपी को कहा है कि ये एक नंबर की बड़का झूठा पार्टी है, सिर्फ और सिर्फ ये जुमलेबाजी करना जानती है, इसके अलावा इसका कोई काम नहीं है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अनेक खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.